राकेश टिकैत ने भी मायावती की कई बार तारीफ़ करी है।
मैं भी करता हूँ कई बार उनके अच्छे प्रशासन के लिए। एक बात बताऊँ मैं आपको, उनके टाइम पर और कुछ था या नहीं था, डीएम एसएसपी डरा करते थे, और जब वो डरते थे तो एसएचओ भी डरा करता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
मुलायम सिंह के राज में सबसे बड़ी दिक्कत ये थी कि सारे एसएचओ आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते थे।
हम्म। हम्म।
ध्रुव लाल यादव जी जो एनकाउंटर, जो यहाँ पे एक मुठभेड़ में शहीद हो गए थे, वो मिनी चीफ मिनिस्टर कहलाते थे।
हम्म।
जिस वक्त वो यहाँ पे साई बाबा थाने में चार्ज लेने आए थे तो डीआईजी साहब उनको रिसीव करने के लिए बैठे हुए थे।
हम्म। हम्म।
तो बहुत सारे लोग,
कुछ सर अफसर भी ऐसे हुए जैसे संतोष कुमार यादव रहे हैं यूपी में तो काफ़ी तूती बोलती थी उनकी।
देखिए जी, तूती तो हर अफसर की बोलनी चाहिए अगर वो संविधान के हिसाब से काम कर रहा है।
हम्म।
मैं आपको बता दूं, एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज ढह गई हैं, इसका खामियाजा सबसे ज़्यादा भुगत रहे हैं हम लोग।
हम्म।
ये इतनी असंवेदनशील हो गई हैं, ये लोग बिल्कुल कागजी हो गए हैं।
हम्म।
ये इंजन ऑफ चेंज थे आईएएस,
हम्म।
सर जब यू
लेकिन लेकिन आज हालत ये है कि इनसे कुछ भी करवा लो। अब रिजर्व बैंक का गवर्नर वो शक्तिकांत दास है, जो एमए हिस्ट्री है और जिसने नोटबंदी के टाइम पे कहा था कि लोगों को प्रॉब्लम, लोग प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं, बार बार आके बैंकों की लाइन में लग रहे हैं, इसलिए बैंकों की लाइन खत्म नहीं होकर दे रही, इसलिए जब इनको इनके पैसे दो तो इनके हाथ पे election वाली इंक लगा दो।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो सोचो वो कितना डेमोक्रेटिक आदमी होगा।
सर सर यूपी में अखिलेश सीएम थे तो जब दंगे वगैरह होते थे तो वो कहते थे मुझसे नहीं संभलेगा मैं क्या वर्दी पहन लूँ जा करके पुलिस की?
विरासत में मिल गया था
क्या?
वो पद
किसको?
अखिलेश जी को।
सीएम का पद?
हाँ,
और तो चुनाव लड़े थे उन्होंने तो मेहनत करी थी उनके चेहरे से चुनाव लड़ा गया था।
अगर मुलायम सिंह जी के घर में ना जन्म हुआ होता तो हो सकता है इस वक्त कहीं कोई कोचिंग चला रहे होते इलाहाबाद में।
हाँ।
अगर बहुत पढ़ लिख गए होते तो आईएएस आईपीएस हो गए होते, अगर उसमें नाकामयाब हो गए होते तो कोई कोचिंग चला रहे होते।
हाँ।
मुख्यमंत्री के पद पे पहुंचने के लिए जिस चीज़ की ज़रूरत पड़ती है वो उनके पिताजी के पूरे ज़िंदगी का संघर्ष था, उसकी बदौलत वहाँ पहुँचे थे।
हम्म। लोग तो कहते हैं अखिलेश यादव ने संघर्ष करा था।
अमिताभ बच्चन ने भी करा था संघर्ष तो फिल्म इंडस्ट्री में जाके। ऐसा संघर्ष तो सब करते ही हैं, कामयाब होने का उसका संघर्ष, क्या संघर्ष किया अखिलेश जी ने।
हम्म।
लेकिन अब उनके पास,
तमाम रैलियाँ करी उन्होंने मायावती को को निशाना बनाया पत्थरों की सरकार बताई बुत्तों की सरकार बनाई बताई।
आप समझ नहीं पा रहे संघर्ष किसे कहते हैं, या फिर मैं अभी परिपक्व बुद्धि का हूँ, मुझे संघर्ष की नहीं पता।
हम्म।
संघर्ष चौधरी चरण सिंह ने किया था, संघर्ष देवी लाल ने किया था, संघर्ष अजीत सिंह ने भी नहीं किया।
संघर्ष मुलायम सिंह ने किया था।
बेटे तो कर रहे हैं सर संघर्ष उनके।
ऐसा संघर्ष एक बार हमें भी करवा दो पाँच साल के लिए, बाय गॉड हमारा भी दिल खुश हो जाएगा।
हम्म।
वो
संघर्ष आप कर रहे हैं रोज रोजी रोटी के लिए, संघर्ष वो किसान कर रहा है जिसका पैसा नहीं मिलता, मेहनताना नहीं मिलता। संघर्ष वो किस मजदूर कर रहा है जो यहाँ से पलायन करके अपने बच्चों को अपने कंधे पे बैठा के लेके गया था। संघर्ष कहते किसे हैं? ये तो ऐसे है, भगत सिंह ओरिजिनल एक तरफ रख दो, उसका संघर्ष मानना या मत मानना।
हम्म।
बॉबी देओल ने भी संघर्ष करा जी, उन्होंने भी बहुत अच्छी एक्टिंग करी। अजय देवगन भी कंधा टेढ़ा करके और भगत सिंह बन के बहुत संघर्ष करा जी। इनके संघर्ष ये वाले हैं, ये भगत सिंह का संघर्ष हो गया क्या?
मतलब अख, अखिलेश यादव का।
इनका सब जो पैतृक उसमें आते हैं। अब इनके पास एक प्लस पॉइंट है, वो सिर्फ इतना कि इनके पास पाँच साल का अनुभव हो गया है। अब ये अपनी गलती से सीख कर हो सकता है इस बार अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन दें, यही तो उनसे उम्मीद कर रहे हैं।
अभी भी उम्मीद कर रहे हो विश्वास नहीं है।
नाई नाई बाल कितने जजमान सब आगे को आए जा रहे हैं। election का रिजल्ट आएगा, वो शपथ ग्रहण करेंगे, उसके बाद वो सरकार चलाएंगे। इस बार अगर वो हो, अब वो जीत गए, मान लीजिए अब वो जीत गए, मुख्यमंत्री बन गए, तब वो सरकार जिस तरीके से चलाएंगे वो तय करेगा कि उन्होंने अपनी गलतियों से सीखा है या नहीं है।
मतलब जीत गए वो। अच्छा। हाँ।
अभी तो हम प्रार्थना कर सकते हैं
तो इसका मतलब तो जयंत को भी विरासत में मिला फिर तो
बिल्कुल। और इसमें एक बड़े मजे की बात बताऊं, जयंत जी के साथ तो बहुत ही प्यारी कहानी है।
हाँ। हम्म।
अमेरिका में जन्म हुआ, इंग्लैंड में भी पढ़े लिखे हैं,
हम्म।
वहाँ का स्कूल भी देखा होगा, वो जिस स्कूल में गए होंगे, ऐसे हिंदुस्तान में कितने स्कूल होंगे, यूनिवर्सिटी जिसमें से वो लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में से पढ़ के आए हैं, वहाँ हिंदुस्तान में आज भी एक भी ऐसा नहीं है।
हम्म। एक भी ना। हम्म। एक भी स्कूल नहीं है।
अगर वो बचपन से जो उनकी ट्रेनिंग हुई है ना, वो पता है कैसी हुई है कि अगर उन्हें बाथरूम भी जाना होता था तो छोटी क्लास से वो पहले पूजा करते थे, madam may I go to bathroom.
हम्म। हम्म। हम्म।
और वो किनका नेतृत्व करने आए हैं? जिन्होंने तखत पलट दिए, ताज पलट दिए। मैं एक स्कूल की तो आपको बता रहा हूँ कि वहाँ हाई इम्तिहान चल रहा था बच्चों का, आठवीं नौवीं की क्लास के, तो प्रिंसिपल साहब नकल नहीं करने देते थे।
हम्म। हम्म।
बालकों ने बाहर से उसमें कुंडी दे दी प्रिंसिपल साहब के ऑफिस में, और दो घंटे बाद वो ये कह रहे थे कि नकल कर लेना, मूतने को तो खोल दो, जाटों का गांव था।
हम्म।
तो ऐसे मतदाता, ऐसे घोड़ों की सवारी के लिए, लेकिन चौधरी चरण सिंह बड़े नीतिगत उससे काम करने वाले थे और वो दबंगई का उनका कोई वो नहीं था, तो उन्हीं के रास्ते पे अजीत जी चले।
हम्म। हम्म। तो क्या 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 जाटों के नेता नहीं बन पाएंगे जयंत?
और अभी ऐसा नहीं है कि जा, जाटों के अब तक जितने नेता आए हैं उनमें देखो वो सारे के सारे क्रांतिकारी, अपने सूरजमल का नाम लेते हैं, उसकी जीवन का कहानी पढ़ के देखी है।
हाँ।
जवाहर सिंह का नाम लेते हैं, उसकी कहानी पढ़ पढ़ के देखी है, महाराजा रणजीत सिंह को देखा है।
मतलब नेता इनके हाँ हाँ।
अरे भाई ये सब के सब क्रांतिकारी बाहुबली और बहुत मतलब अपनी हांगे से बात मनवाने वाले, लाठी गोला, ये है जाटों की लैंग्वेज।
हाँ।
और सर साहिब सिंह वर्मा के जो बेटे हैं प्रवेश वर्मा, वो BJP के साथ लगे हुए हैं, Amitshah के राइट हैंड बने हुए हैं आजकल
जी
हाँ।
जाटों को मनवाने के लिए। वो कितना काम करेंगे जाटों के लिए
ये वही तो नहीं है जो मंच पे चढ़ के ये कह रहा था गोली मारो सालों को और ये और वो, ये भी विरासत वाले हैं।
दिल्ली में?
संघर्ष करा होगा इनके पिताजी ने करा होगा, इन्हें भी तश्तरी में रख के मिला है। And he is a zero.
तो जाट मानेंगे,
सिर्फ इस वजह से कौन प्रवेश वर्मा के वो उनका वर्मा जी का लड़का, साहब सिंह वर्मा जी का लड़का, ये पहचान है मात्र इतनी।
हाँ।
जाट कहना मानेंगे इनका वर्मा जी का?
हम्म।
मैं मालूम तो कर लूँ भाई, मैं भी कनेक्शन जोड़ रहा जाटों से, उनकी राय ले रहा पंचायत में, कह रहे हैं उठा के फेंक दो बारिश है, है कौन वो भाई?
हम्म।
उनके ऊपर भी दबाव होता है, जैन साहब के यहाँ जाना है, बड़े आदमी हैं, सरकार में रहना होता है, विचारधारा चाहे कोई भी हो, अभी तो भाजपा के ही कहलाते हैं।
हाँ। हम्म।
तो अब अगर वो जाट के घर में जन्म लेके ये सोचे कि सारे जाटों को वो मना लेंगे या कहने चले जाएंगे, मैं भी जाट हूँ, आप लोगों ने मेरी भी बाइट ले लेके मेरी एक पहचान बनवा दी है, मुझे भी बुला लें कि भाई संजय सिंह तुम भी जाके जाटों को समझा लो।
हम्म।
यही तो मेरी लड़ाई रही थी।
हाँ।
जब बालियान साहब को सबसे पहले बुलाया गया था, डॉक्टर संजीव बालियान को, समझाने के लिए कि जाटों को समझा लो, वो जब वापस आए तो उनसे पूछा गया इस बात के लिए कि डॉक्टर साहब नुमाइंदे आप हमारे थे और बात उनकी कहने चले आ रहे हो, ये हमारी समझ में नहीं आई, हमने उनकी भी नहीं सुनी सिर्फ इस वजह से।
हाँ। हम्म।
अंगद महाराज गए थे रावण के दरबार में और वहां पे रावण उन्हें पट्टी पढ़ा देता जैसे ये लोग पढ़ा देते हैं, और वो लौट के ये कहने लगते हैं राम जी से कि बस तुम गलत कर रहे हो, एक औरत के लिए तुम इतनी मार काट करोगे, ये बात ठीक नहीं है, तो अंगद महाराज का क्या हाल होता।
हम्म।
तो भाई सीधी सी बात है कि जाटों पे समझाने का अब कुछ जाट के दिल पे लगी है।
समझ में नहीं आती क्या?
साढ़े सात सौ लोगों की मौत समझ में आ गई है।
तो साढ़े सात सौ तो पंजाब haryana के भी है ना उसमें कुछ लोग तो।
वो, वो पंजाब से जो उठ के आए उन्हें किसान मान लो, जाट मान लो।
हम्म।
जाट पंजाब में नहीं है क्या जाट? संत भिंडरा वाले, संत लोंगोवाल, भगत सिंह, मान, चिट्टे लिट्टे,
हम्म। हम्म। तो समाजवादी पार्टी तो नहीं है ना जाटों की?
क्यों नहीं है भाई? अब माट के अंदर आरएलडी ने अपना टिकट छोड़ के और संजय लाठर को आगे किया है।
हाँ। हाँ।
समाजवादी पार्टी यादवों की है, ये इनकी है, और BJP सारे राष्ट्र की है। ये जो नॉमेनक्लेचर है,
तो ये आप ही आप ही लोग ही कहते हैं ना समाजवादी पार्टी, हमारा तो लोक दल है पार्टी जाटों की।
गठबंधन को दे रहे हैं हम तो, हम तो गठबंधन को दे रहे हैं ना, मैंने तो गठबंधन कहा था, हम गठबंधन को दे रहे हैं।
आपने अभी कहा ना। हाँ।
और चौधरी चरण सिंह जी का अजगर ही एकमात्र एक फार्मूला है।
तो उन्नीस में क्यों नहीं दिया गठबंधन को वोट आपने?
बहका लिए थे, फुसला लिए थे और उत्तेजना बढ़ा दी थी, नफरत फैला दी थी, भावनाओं में बह गए थे, अब की बार नहीं बहेंगे।
तो जाट बहकावे में आ जाते हैं क्या?
अरे भाई उस वक्त उनसे कह दिया इज्जत खतरे में है और ये है और वह, लड़ मरो, तो लड़ाने के नाम पे तुम चढ़ा लो, कभी भी चढ़ा लो।
तो वो तो अभी भी कह रहे हैं Amitshah.
भाई भाई ईमानदारी की बात बताऊं तुम्हें,
हाँ। हाँ।
जाट भावनात्मक है, देर से समझ में आती है लेकिन पक्की समझ में आती है।
सर जो जाट हैं आजकल वो BJP के जो नेता जा रहे हैं गांव में उनको दौड़ा ले रहे हैं आरएलडी वाले स्पेशली गांव में। कार नहीं घुसने दे रहे।
आरएलडी वाले
हाँ झंडे आरएलडी के होते हैं उनके
हाँ। लोक दल के।
लोक दल के।
भतेरे तो मैंने बिना झंडे के देखे हैं, डंडे डंडे के साथ, वो कौन सी के हैं भाई? एक बात बताऊं मैं तुम्हें कि ये इस बार गनीमत समझ लो, मैंने जून में ही कहा था कि एक तिहाई BJP के एमएलए इस बात को कह चुके हैं कि पैसे खर्च करके टिकट ले, फिर पैसे खर्च करके election लड़ें और शाम को लौट के अपने जो है हल्दी वाला दूध पे और मालिश करवावें।
हाँ।
तो भाई इस बार पारिवारिक कारणों से, स्वास्थ्य कारणों से, व्यापार के कारणों से इस बार हम ना लड़ पाएंगे, हमें माफ़ करो।
ले, लेकिन सर जिस तरह से विरोध हो रहा है इस बार BJP का कुछ परिवर्तन होगा मुजफ्फरनगर की छह सीटों पर?
तो ये थी इम्तिहान पे हैं राकेश टिकैत जी।
अच्छा।
अगर परिवर्तन होता है तो समझ लीजिए कि आप, आप, आप ही ने पूछा तो सवाल, नेता बन गए नहीं बन गए।
हाँ।
अगर परिवर्तन हो, हो जाता है तो नेता बन गए, और नहीं होता है तो बेचारों को फिर मेहनत करनी पड़ेगी।
हम्म। वो तो कह रहे हैं तीन महीने के लिए आया जिन्ना का भूत।
चलो ठीक है, जिन्ना तुम गुजर लिए, इंतकाल हो लिया, बहुत टाइम हो गया। अगर उनके भूत को भी अगर टिकैत साहब अपनी हरा पा रहे तो फिर टिकैत साहब से ये कहो कि च्यवनप्राश और खाएं।
कह रहे हैं चुनाव तक है ये जिन्ना का भूत और पाक।
अरे भाई जिन्ना जाने कहाँ कब कहाँ निकल गया। टिकैत साहब का ये वाला मंत्र जो है ना पाँच सितंबर वाला, ये जिन्ना साहब को और गांधी जी को और इन सब पुरानी कहानियों को, नेहरू वेहरू को, इनको सबको एक किनारे लग के जाट को और मुसलमान को जो इन्होंने खाई पाट फाड़ी थी उसको पाटने का काम कर गई है।
हाँ।
सर आखिरी सवाल है गृह मंत्री सर Amitshah जी वो पर्चे बांटते हैं पिछले दो तीन चुनावों से चाहे पश्चिम बंगाल हो चाहे दिल्ली हो चाहे उत्तर प्रदेश हो ये पर्चे से क्या दिखाना चाहते हैं? गली गली में जा रहे हैं गृह मंत्री हैं देश के।
अरे भाई ये तो।
अपोजिशन के लिए बड़ा शुभ संकेत होता है मित्र। ज्योतिष विद्या के और वास्तु के हिसाब से पढ़ोगे तो आप जानोगे कि ये बड़ा, जहां जहां ये पर्चे बांटने जाता है वहां वहां ये जड़ खोद के मट्ठा मिला देता है BJP के में। और शाम को मोदी जी कहते क्या मोटा भाई देश तुम्हारी नहीं सुन रहा, क्या नेता करोगे, नेतागिरी करोगे मोटा भाई, आफ्टर मी हू, तुम तो नहीं बन पाओगे। मोटा भाई बेचारा फिर अपना सिर पकड़ के बैठ जाता है, क्या करे। तो जहाँ जहाँ पर्चे बांटता है वहाँ वहाँ सुपड़ा साफ हो जाता है। अब यूपी में बांट रहा है।